दोस्तों, एक भाई ने बहुत ही प्यारा सा सवाल पूछा है। सवाल पहले मैं आपको बता देता हूं, उसके बाद जवाब भी दूंगा। उन्होंने कहा है कि मैं काफ़ी महीनों से गाड़ी चला रहा हूं, फिर भी मैं पुराने ड्राइवर के जैसा गाड़ी नहीं चला पाता हूं। अभी भी जब मैं गाड़ी चलाता हूं तो मेरी गाड़ी अच्छे से नहीं चलती है। आखिर इसका रीज़न क्या है, इसका कारण क्या है, आखिर पुराने ड्राइवर और नए ड्राइवर में क्या फ़र्क होता है? दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगा कि आखिर नए ड्राइवर और पुराने ड्राइवर के बीच में वो कौन सी बात है जो नए ड्राइवर को नहीं पता होता है, पुराने ड्राइवर को पता होता है। दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, बहुत ही छोटा सा वीडियो होगा। दोस्तों, मैं आपको छोटे से एक उदाहरण में समझा दूंगा, आप अच्छे से समझ जाएंगे। लेकिन दोस्तों, अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक तो ज़रूर बनता है। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, एक छोटा सा मैं आपको उदाहरण देता हूं। जैसे कि एक दुकानदार है, काफ़ी साल से वो दुकान चला रहा है। आप उसके यहाँ जाते हैं, चाहे बड़ी चीज़ चाहे छोटी चीज़ मांगते हैं तो आपको वो एक बार में लाके तुरंत दे देता है। क्यों दे देता है? क्योंकि दोस्तों उसका दुकान है, उसके हिसाब से सामान सेट किए गए हैं, उसको पता है कि कौन सा सामान कहाँ रखा गया है, चाहे वो छोटा सामान हो चाहे बड़ा सामान हो। अब बात करते हैं उसी दुकानदार को अगर हम दूसरे दुकान में बिठा देते हैं तो जो बेसिक चीज़ें हैं, जो बड़े-बड़े चीज़ें सामने दिख रहे हैं, वो ला के वो तुरंत दे देगा। लेकिन अगर आप कोई छोटी चीज़ मांगते हैं किसी और के दुकान में उसको बिठा करके, तो वो तुरंत नहीं ला पाएगा, उसको समझने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। वक्त क्यों लगेगा? क्योंकि उसका खुद का दुकान नहीं है, उसके हिसाब से सामान नहीं रखे गए हैं, तो उसको समझने में एक दो दिन लग सकता है, क्योंकि दोस्तों दुकान है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे सामान है। उसी तरह से जो भी पुराने ड्राइवर हैं, आप उनको किसी भी गाड़ी में बिठा दो तो वो गाड़ी को चला लेते हैं। आखिर क्यों चला लेते हैं? क्योंकि उनको क्लच, ब्रेक, एक्सीलेटर और स्टीयरिंग, जो भी गाड़ी का स्विच है, मतलब कंट्रोलिंग का हर एक पार्ट्स गाड़ी का जो होता है उनको अच्छे से पता होता है, वो अच्छे से उस पार्ट से परिचित होते हैं। दोस्तों, आप कह सकते हो कि वो फैमिलियर हो जाते हैं अपने गाड़ी के साथ, जो गाड़ी वो चलाते हैं। तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं वो अच्छे से कंट्रोल कर लेते हैं, गाड़ी को चला लेते हैं। अगर उसी पुराने ड्राइवर को आप किसी दूसरे की गाड़ी में बिठा दो, अनजाना गाड़ी में, जो गाड़ी वो कभी नहीं चलाए हैं, तो वो गाड़ी तो चला लेंगे, क्योंकि दोस्तों क्लच, ब्रेक, स्टीयरिंग ये तो बेसिक चीज़ें हैं, सबको पता ही है। लेकिन अगर कोई और उसमें जो नए फीचर्स लगे हुए हैं गाड़ी में दोस्तों, उस फीचर्स के बारे में उस ड्राइवर को भी, भले ही पुराना ड्राइवर है, समझने में थोड़ा वक्त लगता है। एक दो दिन गाड़ी चलाता है तो उसको भी सारे फीचर्स पता हो जाते हैं। जैसे कि उस दुकानदार को दूसरे दुकान में बिठाओगे तो थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन वो भी समझ जाएगा। अब बात करते हैं नए ड्राइवर के बारे में। दोस्तों, नए ड्राइवर जो होते हैं वो गाड़ी चलाना सीख रहे हैं, उनको किसी भी सेटअप के बारे में या तो किसी भी चीज़ के बारे में पता नहीं है। जैसे कि मुझे कोई दुकान में ला के बिठा दो जाके, तो मैं कोई भी सामान आपको नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि दोस्तों मुझे कुछ भी नहीं पता है। सीखने में मुझे करीब एक साल या छः महीना निकल सकता है। इसी तरह से दोस्तों ये ड्राइविंग भी है। अगर आप गाड़ी सीख रहे हैं तो आपको कुछ भी नहीं पता होता है, हर एक चीज़ के बारे में जानना, समझना, उसके साथ परिचित होना, फैमिलियर होना, टाइम लगता है थो, थोड़ा सा, लेकिन उसके बाद आप जब समझ जाते हैं, एक दो साल गाड़ी चलाते हैं, तो आप भी पुराने ड्राइवर की तरह गाड़ी भी चला लेंगे और कोई भी गाड़ी आपके हाथ में आए तो आप आराम से चला लेंगे। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को दोस्तों एक लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों आप लोग कमेंट करते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और वीडियो बनाने का मन भी करता है। इस बार दोस्तों वीडियो बहुत ही लेट आ रहा है मेरा, आया ये वीडियो, क्योंकि दोस्तों मैं बहुत ही बिजी था, टाइम नहीं मिल रहा है। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।